मुन्ना भैया जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मुन्ना भैया जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मुन्ना भैया जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारा मुखिया कैसा हो? मुन्ना भैया जैसा हो। मोती के माला जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Dtv Bharat और मैं हूं आपके साथ शर्मिला चौहान। बिहार में पंचायत चुनाव चल रहा है। छह चरणों तक के जो मतदान है वो समाप्त हो चुके हैं और अगले चरण यानी सातवें चरण का मतदान 15 नवंबर को होना है। ऐसे में जो प्रत्याशी हैं जिनके प्रखंडों में ये चुनाव होना है, ये मतदान होना है, वो पूरी तरह से तैयारियों में जुटे हुए हैं। बात कर लेते हैं बक्सर के चौगाई प्रखंड के मुरार पंचायत की, जहां के मुखिया प्रत्याशी किशोर कुमार सिंह ने सबसे पहले तो सभी को छठ पर्व की शुभकामनाएं दी हैं। और Dtv Bharat के संवाददाता सुमित पांडे से भी मुखिया प्रत्याशी किशोर कुमार सिंह ने खास बातचीत की है और कहा है कि यदि यदि जनता उन्हें जीत का ताज पहनाती है तो वो प्रखंड में विकास की बयार जरूर बहाएंगे। तो देखिए जरा आप भी ये खास बातचीत।
पंचायत चुनाव का आगाज़ हो चुका है और बक्सर जिले की अगर बात कर ले तो बक्सर, नवानगर, केसठ, डुमरांव, इटाढ़ी इन प्रखंडों में चुनाव जो है संपन्न कराए जा चुके हैं। नतीजे जो रहे हैं वो इस बार जो 80% था, जनता ने बदलाव किया पंचायतों में। हम अभी मौजूद हैं चौगाई प्रखंड के मुरार पंचायत में, जहां से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं किशोर कुमार सिंह जी उर्फ मुन्ना जी, जो कि इस बार चुनावी मैदान में है और मुखिया प्रत्याशी भी हैं। तो सीधे हम उनसे जुड़ेंगे और जानेंगे कि इस बार जनता के बीच वो किन किन मुद्दों को लेकर के जा रहे हैं। सबसे पहले तो किशोर जी, आपका चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद।
अगर पंचायत की हम मुद्दों की बात कर ले, समस्याओं की बात कर ले, तो आप इस बार किन मुद्दों को लेकर के पंचायत चुनाव में?
मैं पंचायत की सभी तमाम मुद्दों को लेकर मुखिया बनना चाहता हूं। जो हमारे पंचायत के तमाम युवा वर्ग, महिला, पुरुष या गली नली या वार्ड में रोशनी की व्यवस्था या स्वास्थ्य, शिक्षा, किसान की समस्याएं, ये सारी समस्याओं को दूर करने का काम का मैंने घोषणा पत्र भी मैंने जारी किया है।
अच्छा, आपने जो घोषणा पत्र जो जारी किया है उसमें आपने मुख्यतः किन किन बिंदुओं पर प्रकाश डाला?
मैंने उन्नीस बिंदुओं पर प्रकाश डाला है, जिसमें पहला मेरा है कि मुरार पंचायत में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के नाम से पंचायत सरकार भवन का निर्माण, जिसका पैसा मेरे खाते में आ चुका है और उसी भवन में e library, video conferencing hall या पुस्तकालय का भी उसमें सारा निर्माण करने का काम जो सरकार के द्वारा प्रस्तावित है उसको करने का काम मैं करूँगा।
मतलब शिक्षा को लेकर के एक बेहतर काम होगा।
जी।
अच्छा, दूसरा जो आपका जो अन्य जो घोषणा पत्र में जो मुद्दे
मेरी महिलाओं और पुरुषों के लिए उद्योग घर घर में लगाने का काम प्रशिक्षण दिला प्रशिक्षण दिलाकर बहुत सारी संस्थाएं हैं जो कि प्रशिक्षण दे रही है और घर घर में उद्योग लगवा रही है। मेरे गांव में बैंक भी है, बैंक शाखा भी है, जिससे मैं कनेक्शन पूरे युवाओं को करके और उद्योग लगाने का काम करूंगा।
मतलब स्वरोजगार की व्यवस्था कराई जाएगी।
जी, मैं आर्थिक रूप से लोगों को स्वावलंबन की दिशा में आत्मनिर्भर बनाना चाहता हूँ।
अच्छा, किसानों के लिए भी आपने कुछ बातें लिखी थी।
किसानों के लिए मैं उनके खेत में सोलर पंप जो कि सरकार के द्वारा प्रस्तावित है और ड्रिप इरिगेशन ये जो सरकार के द्वारा प्रस्तावित है, ये दोनों योजना को मैं लागू करूंगा।
अच्छा, एक चीज़ जो मुख्यतः जो देखी जाती है युवाओं को लेकर के, जो ऐसे युवा जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं या फिर पुलिस में जाना चाहते हैं या फिर सेना में जाना चाहते हैं, उन्हें एक उचित खेल का मैदान चाहिए अपनी शारीरिक तैयारी के लिए। तो मुरार पंचायत की बात कर ले तो यहाँ पर तो फील्ड है, लेकिन उसकी क्या व्यवस्था है वहाँ पर?
मैंने अपने घोषणा पत्र में अपने गांव के फील्ड में या पंचायत के और दूसरे फील्ड में मैंने ये घोषणा किया है कि चार फीट चारों तरफ से चार दीवारी देकर पर्याप्त रोशनी की व्यवस्था करूंगा और उन रोशनी में उन जिस रोशनी से कि जो खिलाड़ी हैं हमारे पंचायत के वो रात में भी खेल सके और तैयारी कर सके और जो सेना में जाना चाहते हैं लड़के लड़कियां उन लोगों के लिए जिम की कुछ मशीनें फील्ड के चारों ओर, क्रीड़ा मैदान के चारों ओर लगाई जाएगी ताकि वो अपनी तैयारी अच्छे से कर सके।
अच्छा, जो सरकार के द्वारा जो सरकारी जो योजनाएं आती हैं जो कि गरीबों के लिए होती हैं, जो कि बेसहाराओं के लिए होती है, जैसे कि राशन की बात कर ले, आवास की बात कर ले, पेंशन की बात कर ले।
राशन के लिए मैंने अपने घोषणा पत्र में राशन कार्ड बनाने का जिन लोगों का नहीं बना है तुरंत बनाने का वादा किया है और जो पेंशन की व्यवस्था है गरीब लोगों के लिए, जो वृद्धा पेंशन है या विकलांग पेंशन है या विधवा पेंशन है, जिसका नहीं बना है, मैंने एक महीने के अंदर बनाने का वादा किया है।
अच्छा, एक चीज़ जो है मुख्यतः पंचायतों में देखी जाती है कि जो सरकारी जो जो योजनाएं होती हैं उसमें जो बिचौ बिचौलिए जो होते हैं उनकी भूमिका जो होती है वो अहम रहती है।
हमारे यहाँ अभी वर्तमान में जो प्रधानमंत्री आवास योजना है उसमें बिचौलिया सक्रिय हैं। सरकार के द्वारा एक लाख बीस हज़ार रुपया मिलता है, वो लोग बीस हज़ार रुपया लेके बिचौलिया चला जाता है। मैं उस दलाली को खत्म कर दूंगा। मैंने अपने घोषणा पत्र में ये जारी किया है, अपना वादा किया है।
जो अन्य भी कुछ आपने जो बातें लिखी थी जैसे कि पशुपालकों के लिए।
पशुपालकों के लिए मैंने पशुपालन विभाग से अनुसूचित जाति और अत्यंत पिछड़ा जाति को पचहत्तर परसेंट अनुदान पर पशु दिलाऊंगा और उनके शेड की भी व्यवस्था मनरेगा विभाग से करूंगा, जो कि हमारे पंचायत में कोई अभी दस साल से ये योजना चल रहा है, लेकिन मुखिया के द्वारा ये नहीं किया जा रहा है। मैं हर पशुपालकों का और ये पशु शेड या बकरी शेड हो या गाय भैंस का शेड हो या गधा घोड़ा का शेड हो, सारा शेड बनाने का मैंने अपने घोषणा पत्र में वादा किया है।
अच्छा, एक चीज़ तो ये भी है कि जैसे हम लोग देखते हैं कि गांव में जो है वो सड़कें बन जाती हैं, नालियाँ बन जाती हैं, लेकिन उनकी सफाई की उचित व्यवस्था नहीं हो पाती।
साफ सफाई के लिए मैंने वादा किया है कि गांव के तमाम कूड़े करकट को डंप किया जाएगा, उठाकर किसी कहीं एक जगह एकत्रित किया जाएगा। और न अगर किसान अगर जैविक खेती करेंगे तो वो कचरा उनके घर में टंक में पहुंचाकर और केंचुआ के द्वारा खिलाकर वो जैविक खाद बनाकर खेत में डलवाया जाएगा, ताकि हमारा गांव एक जैविक किसान कृषि प्रधान गांव बन सके।
अच्छा, इस बार का जो पंचायत चुनाव हो रहा है उसमें एक चीज़ देखी गई जिसमें कि अभी तक जितने भी पंचायतों में चुनाव हुए वहाँ पर जो जनता ने है वो 80% बदलाव किया, यानी कि जो निवर-, निवर्तमान जो प्रतिनिधि थे वो चुनाव हार गए और नए लोगों को जनता ने मौका दिया। तो क्या लगता है कि इस बार मुरार पंचायत में भी यही चलेगा ट्रेंड?
मैं तो ऐसे अपने जनता से उम्मीद कर रहा हूं कि वो बदलाव करने की दिशा में पहल कर रहे हैं और वो जरूर बदलाव करेंगे, मुझे ऐसा उम्मीद है।
जनता का जन समर्थन मिल रहा है,
जनता का जन समर्थन मिल रहा है।
क्या लगता है इस बार जो है?
जरूर से जरूर मेरे गांव में मुखिया ही आएगा और ये सारी घोषणाएं मैं वादा जो किया हूं, जो मैं चैलेंज किया हूं, उस चैलेंज को मैं सरकार से लड़कर अपने पंचायत के धरातल पर उतारने का काम करूंगा।
तो आपको नहीं लगता कि अगर जनता आपको अगर चुनेगी और आपने जो घोषणा पत्र में जो बातें कही हैं वो पाँच सालों में पूरी हो पाएंगी?
एक जब तक पूरी नहीं हो पाएगी चैन से नहीं बैठूंगा, दिन भर रात भर मेहनत करूंगा और इन घोषणाओं को जरूर से जरूर धरातल पर उतारूंगा।
तो अगर इन घोषणाओं को अगर पूरा कर लेते हैं तो पंचायत तो पूरी तरह से हाईटेक बन जाएगा।
तो वही तो बनाने के लिए मैं व्यवस्था बदलने के लिए आया हूँ, सत्ता परिवर्तन के लिए तो आया नहीं हूँ। मैं तो व्यवस्था में परिवर्तन करने के लिए मुखिया बनना चाहता हूँ, मैं जनता का सेवा करना चाहता हूँ, ताकि उनकी जो व्यवस्था नहीं मिल रही है निवर्तमान मुखिया के द्वारा, उसको मैं दे सकूं, जो योजना है उनको पहुंचा सकूं।
जो यो, जो योजना है पहुंचा। चलिए, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आपका भी धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ किशोर कुमार सिंह उर्फ मुन्ना जी, जिन्होंने अपनी बातें बेबाक तरीके से रखी है। इन्होंने बताया है कि पंचायत को अगर जनता इन्हें मौका देती है तो पंचायत को पूरी तरह से हाईटेक बनाएंगे तथा जो भी जो सरकार के द्वारा जो सरकारी योजनाएं दी जाती हैं जो कि गरीबों बेसहाराओं को होंगी वो सीधे उन तक पहुंचेंगी और साफ सफाई के लिए भी इनके द्वारा प्रबंधन किया जाएगा। सहयोगी मनीष के साथ सुमित पांडे, dtvbharat, बक्सर।